हेलो एवरीबॉडी, मैं धर्मेंद्र कुमार आपके अपने चैनल GK DEKHO BY DK में आप सभी का स्वागत है। कभी-कभी जब हम बच्चे को इंपोर्ट कर रहे होते हैं उसके नेशनल कोड और उसकी डेट ऑफ बर्थ से, तो हमारे सामने ऐसी जानकारी आ जाती है कि हम बच्चे को इंपोर्ट भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि बच्चा या तो दो स्कूलों में एनरोल होता है या फिर एक ही स्कूल के दो क्लासेज में एनरोल होता है। तो हम इस प्रकार से बच्चे को इंपोर्ट नहीं कर सकते हैं। और हमने बच्चे को एडमिशन दे दिया था अप्रैल के महीने में, तो हमारे सामने ये विकट स्थिति आ जाती है कि बच्चा क्या करे, क्योंकि बच्चा इंपोर्ट भी नहीं हो रहा है। क्योंकि बच्चे के जब हमने नेशनल कोड डाला तो बच्चा दो स्कूल्स में एनरोल पाया जा रहा है, या फिर बच्चा एक ही स्कूल की दो क्लासेज में एनरोल पाया जा रहा है और नीचे लिखा आता है कि बच्चे को आप इंपोर्ट नहीं कर सकते हैं, प्लीज़ कॉन्टैक्ट योर ब्लॉक। तो उस परिस्थिति में आप अपने ब्लॉक के बीआर से संपर्क करेंगे और उस बच्चे के बारे में जानकारी हासिल करेंगे कि इसका हम क्या करें। तो चलिए, ऐसी कंडीशन कब आती है मैं आपको दिखाता हूँ इस वीडियो में। तो चलिए हम चलते हैं मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर और यहाँ गूगल को ढूंढ लेते हैं। ये गूगल का आइकन, इसको क्लिक कर दिया और यहाँ हम टाइप कर लेते हैं you dice plus, ये ऊपर ही आ जाता है। यहाँ क्लिक कर दिया। यहाँ क्लिक करने के बाद हम जाएंगे student मॉड्यूल में, तो हम यहाँ student मॉड्यूल पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ क्लिक करने के बाद यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे अपना स्टेट, जिस बार स्टेट के आप रहे होंगे, और यहाँ गो पर क्लिक करेंगे। यहाँ, यहाँ गो पर क्लिक कर दिया और यहाँ डाल लेते हैं अपना यूज़र आईडी यानी अपने स्कूल का डाइस कोड, पासवर्ड और कैप्चा डाल करके लॉगिन कर लेते हैं। चलिए मैं कर लेता हूँ। मैंने यहाँ डाल लिया है आईडी, पासवर्ड और इस पर लॉगिन कर देता हूँ। लॉगिन करने के बाद कुछ इस प्रकार से हमारे पेज सामने आ जाएगा और यहाँ क्लिक कर देते हैं। यहाँ क्लिक करने के बाद इसको हटा देते हैं। यहाँ फ़ोन को डेस्कटॉप साइट पर कर लेंगे ऐसे, और देखिए इस प्रकार से हम चले जाएंगे। यहाँ, यहाँ हमें जाना है कहाँ, प्रोग्रेशन एक्टिविटी पे। तो यहाँ हम प्रोग्रेशन एक्टिविटी पे जाएंगे और यहाँ हमारे सामने तीन डिब्बे खुलकर देखो आ जाएंगे। हमें जाना है इंपोर्ट मॉड्यूल पे, क्योंकि हमें बच्चे को इंपोर्ट करना है उसके नेशनल कोड और उसकी डेट ऑफ बर्थ के द्वारा। ठीक है, तो हम गो पर क्लिक करेंगे और देखो यहाँ लिखा हुआ है student पैन, यहाँ student पैन नंबर भर लेंगे और यहाँ इसकी डेट ऑफ बर्थ भर लेंगे। चलिए मैं भर लेता हूँ।
देखिए यहाँ मैंने डाल लिया है बच्चे का student पैन नंबर और उसकी डेट ऑफ बर्थ। तो देखिए यहाँ गो पर जाएंगे, यहाँ गो पर क्लिक कर देंगे। गो पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ बच्चे का जो है पूरा विवरण देखो खुलकर देखो आ जाता है। यहाँ लिखा progression done by school study in 2022-23 student attached with same school in 2023-24, यानी स्कूल उसी स्कूल में वो अटैच है बच्चा 2023-24 में भी, ठीक है। तो चलिए देखें यहाँ ये बच्चा देख लीजिए, यहाँ इस बच्चे का नाम है अल्फिजा, अल्फिसा, ठीक है। और देख लो यहाँ जो है बच्ची स्कूल लेवल स्कूल डिटेल दिखा रखा है यहाँ से 23-24 का। ये यूडाइस कोड है और ये स्कूल का नाम है, ये स्कूल का नाम है और यहाँ दिखा रखा है उसका क्लास का नाम। ये क्लास सेकंड है और ये क्लास फर्स्ट है। क्लास फर्स्ट में भी ये उसी स्कूल में है, सेम स्कूल में ये बच्ची जो है क्लास सेकंड में भी है और क्लास फर्स्ट में भी है। तो ये समस्या हमारे सामने आती है और ये बच्ची उसी स्कूल में जो अटैच है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और यहाँ देख लीजिए क्या लिखा हुआ है नीचे देख लीजिए, स्पष्ट लिखा हुआ है import is not allowed, please contact to block district M I S for further queries. यानी आपको कांटेक्ट करना पड़ेगा ब्लॉक से या फिर डिस्ट्रिक्ट से इस बच्चे को इंपोर्ट करने के लिए, ठीक है। तो ये कंडीशन भी हमारे सामने आ रही है बहुत से स्कूलों में। ये लिखा आता है import is not allowed, please contact block oblique district M I S for further queries, ठीक है। अब आप देख रहे हैं कि ये बच्चा 22-23 में प्रमोटेड दिखा रहा है, 22-23 में promoted class eligible to second, marks percentage भी दे रखे हैं। ये बच्चा क्लास सेकंड में इंपोर्ट हो सकता है, ठीक है। ये 22-23 में ये इसका स्टेटस है। अब यहाँ देख लीजिए 23-24 में ये बच्चा जो है उसी स्कूल में सेकंड में भी है और फर्स्ट में भी है। ऐसी भी कंडीशन हमारे सामने आ रही है। सेम स्कूल में दो क्लासेज में बच्चा एनरोल है। तो ऐसा ही बच्चा हमें मिल रहा है जो जिसको इंपोर्ट करने में हमें पसीने आ रहे हैं। अब उस स्कूल के प्रधानाध्यापक ने इस बच्चे का एडमिशन कर दिया कक्षा थर्ड में। अब ये बच्चा सेकंड में इंपोर्ट होता है, थर्ड में नहीं हो सकता इंपोर्ट। ऐसी कंडीशन एक बच्चे के साथ और आई थी, मैडम ने बच्चे का एडमिशन कर लिया कक्षा पाँच में, जबकि बच्चा इंपोर्ट होगा थर्ड में या फोर्थ में, पाँच में इंपोर्ट नहीं हो सकता है। बच्चा केवल उसी क्लास में इंपोर्ट होगा, या तो उस, उसी क्लास में उसको लेफ्ट कर दिया स्कूल, या फिर उससे अगली क्लास में उस स्कूल वाले ने उसको प्रमोट कर दिया हो। तो बच्चा दो ही क्लासेज में इंपोर्ट हो सकता है, तो सेम क्लास में या फिर उससे अगली क्लास में। ना तो बच्चे क्लास हम घटा सकते और ना बढ़ा सकते। तो अगली बार जब भी आप बच्चे का प्रवेश लें तो बच्चे का आधार नंबर डालकर या फिर ये पता कर लें कि बच्चा कहीं और एनरोल तो नहीं है, फिर आपको ऐसी समस्याएँ फेस नहीं करनी पड़ेंगी। यहाँ रेड रेड में लिखा हुआ है progression done by school study in 2022-23 student attached with same school in 2023-24। वरना जब ये डन लिखा आता है ना, यहाँ ग्रीन लिखा आता है, तो इस रेड का मतलब है कि बच्चा इंपोर्ट नहीं होगा। और देखो स्पष्ट यहाँ लिखा हुआ है import is not allowed, please contact block oblique district M I S for further queries. तो ऐसी कंडीशन भी आजकल you dice में आ रही है जब हम student डाटा में बच्चे को इंपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। एक बात का अवश्य ध्यान रखें, अगर हम किसी बच्चे का नेशनल कोड सर्च कर रहे हैं और उस बच्चे का नेशनल कोड सर्च नहीं हो रहा है तो बच्चा ऐड न्यू होगा और ब्लॉक पर जाकर होगा, आप उसको ऐड न्यू नहीं कर सकते हैं। ये फैसिलिटी, ये लॉगिन जो है हमारे ब्लॉक स्तर पर किया गया है या फिर सीआरसी महोदय के द्वारा आप बच्चे को ऐड न्यू करा सकते हैं जिस बच्चे का नेशनल कोड नहीं बना है। अगर किसी बच्चे का नेशनल कोड बन गया है और ऐसी कंडीशन आ रही है कि एक ही स्कूल में दो क्लासेज में बच्चा एनरोल है या फिर दो अलग-अलग विद्यालयों में बच्चा एनरोल है, तो तब भी बच्चा इंपोर्ट नहीं होगा। आपको ब्लॉक या डिस्ट्रिक्ट से कांटेक्ट करना पड़ेगा इस बच्चे की अगली क्वेरीज के लिए। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।